नमस्कार दोस्तों, मैं विकास सिंह आपका Universal Time के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है भौतिक विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं जो कि UPSSSC द्वारा एग्जाम कराए गए थे। पहला क्वेश्चन है, बिजली का प्रवाह सर्किट में कब होता है? स्विच चालू होने पर। सिंपल सा आंसर है कि स्विच चालू होगा तो बिजली जाएगी और स्विच बंद होगा तो बिजली नहीं जाएगी। यह क्वेश्चन आपको एग्जाम में बिल्कुल नहीं गलत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो इसका एसआई इकाई होता है ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। ठोस चालक में धारावाहक क्या होते हैं? तो वो होते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन जो कि धारा का प्रवाह करने के लिए उत्तरदायी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो इसका सिंपल सा आंसर है कि एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी को हम लोग क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो वह है दूरी का मात्रक। अगला क्वेश्चन है हमारा, समान प्रावस्था में कंपायमान माध्यम के किन्हीं दो सबसे निकटतम कणों के बीच की दूरी होती है? तो वह होती है तरंग दैर्ध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। पूछा है किसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो नीले रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। आगे हम लोग चलते हैं। रेडियो तरंग का वेग कितना होता है? तो इसका वेग होता है तीन गुणे दस के घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। एफएम प्रसारण बैंड किसके बीच होता है? तो वो होता है वीएचएफ रेंज के बीच में इसका प्रसारण होता है। ध्वनि की गति सबसे तेज होती है तो इसका सबसे तेज गति होती है लोहे में। और अगर आप पूछेंगे किसके किसमें सबसे तेज होता है तो आपका आंसर हो जाएगा ठोस में। नेक्स्ट इसमें होता है तो वो द्रव में, और सबसे कम होता है गैस में। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। कितने माप से अधिक को शोर का नाम दिया जाता है? तो 80 डेसिमल से जो अधिक होगा उसको हम लोग शोर का नाम देंगे, यानी कि हल्ला गुल्ला का नाम देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सा, सापेक्षता का सिद्धांत या जिसे थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी भी कहा जाता है, यह किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो यह किया गया था अल्बर्ट आइंस्टाइन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, थोड़ा सा शब्द में इधर उधर है। क्या है, अल्बर्ट आइंस्टाइन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव के नियम को खोज करने के लिए इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने आपेक्षिकता का सिद्धांत या रिलेटिविटी थ्योरी को प्रस्तुत किया था? तो इसको हम लोगों ने ऊपर देखा, वह इसका सेम आंसर हो जाएगा, यानी कि अल्बर्ट आइंस्टाइन द्वारा इसको खोजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम लोग करते हैं।
चौदह नंबर की, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो जिसका उपयोग किया जाता है उसको हम लोग यूरेनियम के नाम से जानते हैं। कॉम्पटन प्रभाव किसमें होता है? तो यह एक्स किरणों में यह प्रभाव देखने को मिलता है आपका। भारत में प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर क्या है या उसका नाम क्या है? तो आप कहेंगे इसका नाम है अप्सरा। हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक्सरे की खोज किसने की थी या किसके द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डब्ल्यू के रांटेजन द्वारा। भारी पानी की खोज किसने की थी? तो भारी पानी की खोज यूरे द्वारा की गई थी और इसका रासायनिक सूत्र होता है डी टू ओ। अगला क्वेश्चन है, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल द्वारा किया गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। अल्फ्रेड नोबेल जो हैं इनको किसका आविष्कार किया था? तो इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। और अगला क्वेश्चन है, डायनमो की खोज किसने की? तो इसका खोज माइकल फैराडे द्वारा किया गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हमारा क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर की खोज किसने की? तो माइकल फैराडे द्वारा ट्रांसफार्मर की खोज की गई। किस वैज्ञानिक ने इलेक्ट्रोलिसिस के नियम दिए थे? तो एम फैराडे द्वारा इसके नियम को प्रस्तुत किया गया था। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार करता जो है वह है एडवर्ड टेलर आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे आपके एग्जाम में पूछा गया था कि जो गलत है उसको छांटना है। तो फाउंटेन पेन का आविष्कार लुइस एडसन और वाटरमैन द्वारा किया गया था। आपको अमीटर का देखना है कि इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, आपको इसको अपने से देख के याद कर लेना है। बैरोमीटर की खोज इवांजेलिस्टा टोरिसेली द्वारा किया गया था। एनिमेशन की खोज एमिल रेनिट द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोवेव ओवन किस व्यक्ति से संबंधित है? तो उस व्यक्ति का नाम है पर्सी स्पेंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया प्राकृतिक जल विज्ञान या जिसे हम लोग हाइड्रोलॉजिकल अथवा जल चक्र के नाम से जानते हैं का भाग नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर जो बी है विसरण, ये इसका भाग नहीं है क्योंकि यह गैसों से संबंधित है। शेष तीन वाष्पीकरण, वर्षण, वाष्पोत्सर्जन ये आपके हाइड्रोलॉजिकल अथवा जल चक्र का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन पूछा है जो जीवाणु या बैक्टीरिया होता है उसके निराकरण के लिए जिस प्रकाश किरण को परख नली के अंदर वैकृत यानी वैक्यूम प्रयोगशाला में प्रयुक्त किया जाता है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है परावैगनी किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलाम द्वितीय लीवर का उदाहरण है या एग्जाम्पल है? तो वो एग्जाम्पल है व्हील बैरो। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है इलेक्ट्रॉनों की तरंग तरंग प्रकृति को प्रायोगिक रूप से पहली बार किसके द्वारा सिद्ध किया गया? तो इसको सिद्ध किया गया डेविसन और जर्मन प्रयोग द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्ण बोसान नाम का संबंध किस नाम से है या किस व्यक्ति से है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा एस एन बोस। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, टेप रिकॉर्डर में टेप की चाल कितनी होती है? तो इसकी चाल जो होती है वो होती है चार दशमलव सात छः सेंटीमीटर प्रति सेकंड।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विद्युत उत्पादन करने में सर्वाधिक हिस्सा किसका है? तो ये आप पूछे कि विद्युत उत्पादन जो होता है उसमें किसका योगदान सबसे अधिक है, तो आप कहेंगे ताप विद्युत का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि स्टीयरिंग में फ्री प्ले किस कारण से होता है, तो इसका सही जवाब होगा स्टीयरिंग के ढीले होने के कारण। सीटी स्कैनिंग में उपयोग होता है तो वह एक्सरे किरणें का उपयोग होता है। नींबू निचोड़ने की जो मशीन है वह किसके अंतर्गत आती है, तो वह आती है द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन पूछा है कि जो ये स्टीफन साहब हैं वो क्या है, तो वो एक वैज्ञानिक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिबल या जिसे हम लोग स्ट्रेस के नाम से जानते हैं कि एसआई इकाई क्या है, तो इसका एसआई इकाई पास्कल है। आयतन की एसआई इकाई क्या है, तो इसका आंसर घन डेसीमीटर है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है, तो इसका आंसर सही आंसर हो जाएगा जूल। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। समय की एसआई इकाई क्या है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेकेंड। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है अदिश राशि क्या है, तो अदिश राशि क्या है, कार्य। अदिश राशि में क्या होता है, इसमें दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। ये कभी-कभी क्वेश्चन भी देके एग्जाम ये डिफिनेशन देके भी पूछ सकता है कि इसको अदिश राशि कहते हैं या नहीं कहते हैं। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये जो चुंबकीय प्रेरक का एसआई मात्रक है उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसका सही आंसर हो जाएगा टेस्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी संगीत यंत्र की ध्वनि तीव्रता मापी जाती है, तो किसमें मापी जाती है, तो उसको हम लोग डेसिबल में मापते हैं। और हम पूछे कि इसका इससे बड़ा इकाई क्या होता है, तो वो इससे बड़ा इकाई होता है बेल, और बेल का दसवां भाग डेसिबल होता है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आवृत्ति मापने की इकाई का नाम क्या है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हर्ट्ज। हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा है कि पराध्वनिक गति का मापांकन किस इकाई से होता है, तो उसका मापांकन होता है मैक संख्या में। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूटन किन की इकाई है, तो वह बल की इकाई है। बार किसकी इकाई है, तो वह वायुमंडलीय दबाव। या आपसे पूछे कि बार को किसमें बार किसके मापन के लिए प्रयुक्त होता है, तो आप कहेंगे वायुमंडलीय दबाव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्य तथा ऊर्जा की इकाई क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा जूल। हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है खाली स्थान गतिशील श्यानता की इकाई है, तो आप कहेंगे पास्कल सेकेंड गतिशील श्यानता की एसआई इकाई है। निम्न अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो ये निम्नलिखित में से कौन सी राशि का मात्रक जूल नहीं है, तो आप कहेंगे कि जो ये सामर्थ्य है ऑप्शन नंबर डी, इसका मात्रक जूल नहीं होता, शेष यांत्रिक ऊर्जा कार्य ऊष्मा का मात्रक जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन कर रहा है, जो शक्ति का मात्रक है वह क्या होता है? तो वह होता है जूल प्रति सेकंड। ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, आपको इसको खोज के याद कर लेना है, जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है या किसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पास्कल इकाई है तो वह किसकी इकाई है? वह दाब की इकाई है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ये बिजली के करंट का एसआई यूनिट क्या है? तो इसका एसआई यूनिट क्या होता है? वह एम्पियर होता है। दबाव का एसआई इकाई, एसआई यूनिट क्या है? तो वह होता है पास्कल। और अगला क्वेश्चन कह रहा है, मात्रक इकाइयों की सीजीएस प्रणाली में क्या परिभाषा है, यानी जो ये सीजीएस शब्द है उसका क्या अर्थ है? तो सी का अर्थ है सेंटीमीटर, जी का अर्थ है ग्राम और एस का मतलब है या मीन्स है वह सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो वह छत्तीस हजार जूल के बराबर होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, दूध की घनता या श्यानता मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयुक्त किया जाता है, या आपसे ये पूछ ले कि दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा लैक्टोमीटर। अगला क्वेश्चन कह रहा है, एक वोल्ट कितने के बराबर होता है? तो बराबर होता है एक जूल प्रति कूलम्ब के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो धार्मिकता या रेडियोधर्मी मापी जाती है तो किसमें? गीगर मूलर काउंटर में इसका मापन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। बासठ क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि आर्द्रता किसमें मापी जाती है? तो यह हाइग्रोमीटर में मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागर की गहराई को मापने के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल किया जाता है? तो फैदोमीटर द्वारा समुद्र की गहराई का मापन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मिनल डॉपलर वेदर रेडार किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो किया जाता है खराब मौसम में हवाई जहाज को उतारने में या सही जगह बताने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, किस यंत्र का उपयोग अवशोषित या विकसित ऊष्मा को मापने के लिए किया जाता है? तो कैलोरीमीटर का उपयोग इसके लिए किया जाता है। हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि अन्य से भिन्न है? तो ये जो ऑप्शन नंबर आपका सी है बल, वह शेष से भिन्न है, बाकी कार्य, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा सेम है या एक ही जगह से रिलेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ढालू सड़क पर पत्थर लुढ़काना ऊर्ध्व ऊपर की ओर उठाने से अधिक आसान होता है क्योंकि? यह कह रहा है कि आपको जो ढाल है उस पर पत्थर लुढ़काना आसान होता है, लेकिन उसको ऊपर उठाना कठिन होता है। ऐसा क्यों होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पत्थर को लुढ़काने में किया गया कार्य इसके उठाने की अपेक्षा कम होता है या आसान होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कह रहा है वह कौन सी भौतिक मात्रा है जिसका आयाम एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस टू है? तो इसका आंसर हो जाएगा किया गया कार्य। अगला क्वेश्चन कहता है कि माचिस की डिब्बी की सतह से जब माचिस की तीली टकराती है तो ऊर्जा का कौन सा रूप एक चमकीली लौ में प्रज्वलित होने का कारण बनता है? तो ये क्या है, इसका सही आंसर हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा। जो माचिस की तीली होती है उस पर लगा होता है रेड फास्फोरस, जब आप उसको रगड़ते हैं तो वह रासायनिक क्रिया के कारण उसमें आग लग जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा संवहन करता है? तो सही, इसका सही आंसर हो जाएगा गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा क्या होता है कि किसी वस्तु या किसी पिंड में गति कारण जो उत्पन्न ऊर्जा होती है उसे हम लोग गतिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन कह रहा है सुपरसोनिक स्पीड मापने का यूनिट क्या है? तो है आपका मैक संख्या। अगला क्वेश्चन है किस आवृत्ति की ध्वनि मनुष्य द्वारा श्रव्य होगी? तो वह ध्वनि जिसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में होगी उसको मनुष्य द्वारा सुना जा सकता है। इससे नीचे या इससे ऊपर होने पर मनुष्य द्वारा सुना नहीं जा सकता। 20 हर्ट्ज से नीचे रहेगी तो उसे हम लोग अपशब्द ध्वनि कहेंगे और 20,000 हर्ट्ज से ऊपर रहेगी तो उसे हम लोग पराशब्द ध्वनि के नाम से जानेंगे। अगला क्वेश्चन है ध्वनि तरंग की कौन सी विशेषता इनके तारत्व को तय करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आवृत्ति। आपसे एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछता है कि पुरुषों की आवाज़ मोटी और औरतों की आवाज़ सुरीली या पतली होती है, ऐसा किस वजह किस लिए होता है? तो आप कहेंगे इसके आवृत्ति के कारण या तारत्व के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत तथा परावर्तन सतह के बीच कितनी न्यूनतम दूरी होनी चाहिए? तो ये दिया है लगभग 17 मीटर, इसका एग्जैक्ट आंसर होगा 16.6 मीटर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, दो व्यक्तियों के वार्तालाप में आवाज का डेसिमल स्तर क्या होगा? यहाँ से क्वेश्चन कहने का मतलब कि जब दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं तो उनके जो बात के वो बात होगा उसका हम लोग कितना होना चाहिए, तो उसका सही आंसर हो जाएगा लगभग 30 डेसिबल हम लोग बातचीत करने में इतना यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवार से एक प्रतिध्वनि सुनने के लिए न्यूनतम दूरी क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 17.2 मीटर। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ध्वनि किस माध्यम से गमन नहीं से नहीं हो सकता या ध्वनि किस माध्यम में नहीं जा सकती? तो इसका सही आंसर है निर्वात, क्योंकि ध्वनि को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, लेकिन प्रकाश को चलने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है।
हम लोग बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। यहाँ से आपका एग्जाम में एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जब झील की पानी का पानी, जो झील में पानी होता है जो जम जाता है तो उसमें मछलियाँ कैसे जिंदा रहती है? इसका सही आंसर है कि जो उसके ऊपरी सतह है सिर्फ वह जमता है और नीचे जो पानी रहता है उसका टेम्परेचर चार डिग्री सेल्सियस रहता है, जिसके कारण मछलियाँ जिंदा रह पाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम तापमान जिस पर कोई पदार्थ आग पकड़ता है या जलता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोग कहते हैं प्रज्वलन तापमान। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और आपका अस्सी क्वेश्चन क्या कह रहा है, शुद्ध जल का अधिकतम घनत्व किस तापक्रम पर होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस पर। अगला क्वेश्चन कह रहा है, जब जल जमता है तो इसका घनत्व में या क्या परिवर्तन होगा? तो यह इसका घनत्व जो होगा वो घटेगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, नमक को बर्फ का बर्फ के साथ मिलाने से इसका हिमांक जो है वो घट जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है तिरासी, कौन सी धातु का ता कौन सी धातु ताप का अच्छा सुचालक है परंतु बिजली का बुरा है? यहाँ एक एक्स्ट्रा का लगा है। तो जो अभ्रक आपका है वह ताप का अच्छा सुचालक है लेकिन बिजली का बुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कांच के गिलास एक दूसरे से चिपक जाते हैं, उन्हें कैसे अलग किया जा सकता है? तो जो आपका बाहरी गिलास होगा उसको गर्म पानी में डाल देंगे तो वो दोनों अलग हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है कि बर्फ की गुप्त गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? तो वह होता है अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। फारेनहाइट स्केल में पानी का क्वथनांक है तो वह है दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, स्वस्थ मनुष्य का तापक्रम कितना होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड। अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि एक वस्तु को एक वस्तु को फोकल लंबाई 20 सेंटीमीटर के उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखा गया है, लेंस से वस्तु की दूरी 30 सेंटीमीटर की है, बनने वाली छवि की स्थिति ज्ञात कीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 60 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निकट दृष्टि दोष वाले लोगों द्वारा प्रयुक्त लेंस कौन सा है? तो आप कहेंगे अवतल लेंस। अगर आपसे पूछेगा दूरदृष्टि के लिए तो आप कहेंगे उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो दूरदृष्टि का एक रोगो एक रोगो या रोगी 40 दूरदृष्टि का एक रोगी 40 सेंटीमीटर से निकट की वस्तुओं को साफ नहीं देख पाता है। यहाँ रोगी होगा, गलती से रोगो हो गया।
आँख को सामान्य बनाने के लिए आवश्यक लेंस क्या होगा? तो उसका सही आंसर हो जाएगा दो सौ बटे तीन सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस अगर उसको लगाएंगे तो उसकी जो दृष्टि है वो सही हो जाएगी, यानी वो वस्तु को सही तरीके से देख पाएगा। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा व्यक्ति की ऊंचाई की आधी। अगर आपसे ये पूछा जाए कि आपकी जितनी लंबाई है, आपको अगर पूरा देखना हो आपको अपने आप में को शीशे में एक समतल दर्पण में, तो शीशे की लंबाई कितना होनी चाहिए? तो आंसर हो जाएगा आपकी जितनी लंबाई है उसकी आधी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, लाल गुलाब को जब एक नीले फिल्टर से देखा जाता है तो यह दिखाई पड़ता है कैसे? तो यह दिखाई पड़ता है आपका काला। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन कर रहा है, पर्दे पर उत्तल लेंस द्वारा वस्तु की वास्तविक आकृति बनती है। यदि उत्तल लेंस के ऊपरी भाग को अपारदर्शी कागज से ढक दिया जाए तो छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यह प्रभाव पड़ेगा कि वस्तु को पूर्ण छवि प्राप्त होगी, यानी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब बनेगा, परंतु उसकी तीव्रता हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रंग के प्रकाश के तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगी? तो बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगी। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किस प्रकाश में सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नीले प्रकाश में हमें सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य छतरी के लिए उत्तम रंग, रंग होंगे, यानी आपसे ये क्वेश्चन पूछा कि अगर आप गर्मी में छतरी लेकर जा रहे हैं तो जो कौन सा तरीका आपका सबसे उपयुक्त होगा? इसका सबसे उपयुक्त तरीका होगा शीर्ष पर सफ़ेद, यानी ऊपरी सतह पर सफ़ेद और नीचे जो होगा उसको काला करना चाहिए, यह ज़्यादा इफेक्टिव होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इसका सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है, तो जो हीरा है उसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। इसमें क्या होता है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिसके कारण हीरा हमें अत्यधिक चमकीला दिखाई पड़ता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, स्वच्छ आकाश का नीला रंग किन कारण से दिखाई पड़ता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रकाश के बिखरने के कारण हमें नीला रंग या नीला रंग का आकाश दिखाई पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, आकाश का रंग नीला दिखाई देने का कारण क्या है? तो इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, प्रकाश का कौन सा रंग शून्य या वायु के अतिरिक्त एक माध्यम में सबसे, यहाँ नब से हो गया, इसका होगा यहाँ पर होगा सबसे तेज गमन करता है, तो वह सही आंसर हो जाएगा आपका लाल। अगला क्वेश्चन है, मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है, तो इसमें क्या होता है, उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अगर आपसे ये पूछेगा जब मोटर गाड़ी होते हैं उनके हेडलाइटों में किसका प्रयोग किया जाता है, तो आप कहेंगे परवलयिक दर्पण का। अगला क्वेश्चन है, समुद्र जल के नीला रंग का होने का क्या कारण है? तो इसका कारण है पानी द्वारा रोशनी का छितराव। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। प्रकाशीय सूक्ष्मदर्शी या जिसे हम लोग लाइट माइक्रोस्कोपी के रूप में जानते हैं में किसके लिए तेल निमज्जन का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा सूक्ष्मदर्शी की विभक्त शक्ति बढ़ाने के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, वह पूछ रहा है प्रकाश के पथ में एक खाली स्थान वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है, तो वह इसका सही आंसर हो जाएगा पारदर्शी वस्तु। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं? तो प्राथमिक रंग है आपके लाल, हरा, नीला। मुख्य रंग कौन कौन से है? तो ये भी वही है, लाल, हरा, नीला। ये सभी क्वेश्चनों को आप लोगों को गलत नहीं करना, आप लोग सही सही तरीके से याद कर ले इसको। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि डायनेमो ऊर्जा परिवर्तित करता है यांत्रिक को वैद्युत ऊर्जा में। विद्युत बल्ब के फिलामेंट को बनाने के लिए सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली सामग्री है टंगस्टन। क्यों? क्योंकि इसका गलनांक उच्च होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। विद्युत प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? तो ओम मीटर उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि विद्युत वाहक बल को मापने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? तो वो उपकरण का नाम है पोटेशियोमीटर। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एसी को डीसी यानी एसी अल्टरनेट करंट जिसे हम लोग प्रत्यावर्ती धारा के नाम से जानते हैं और डीसी जिसे डायरेक्ट करंट यानी कि दिष्ट धारा में परिवर्तन करने के लिए निम्न में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो उस उपकरण का नाम है रेक्टिफायर्स। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यदि समय टी में किसी चालक के किसी भी अनुप्रस्थ काट में शुद्ध आवेश नेट चार्ज क्यू प्रवाहित होता है तो अनुप्रस्थ काट के माध्यम से प्रवाहित धारा होगी। इसका आंसर क्या होगा? I equal to Q upon T. Next question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 12 वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं के बीच 5 सी के आवेश को स्थानांतरित या यानी कि बढ़ाने के लिए करने के लिए किए जाने वाले कार्य का मान कितना होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 60 जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिक मोटर द्वारा ऐसा किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जो परिवर्तक या जिसे हम लोग ट्रांसफार्मर के रूप में जानते हैं किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
एक फ्यूज है, एक विद्युत परिपथ जिसे या इलेक्ट्रिक सर्किट की सुरक्षा निम्नलिखित में से किससे करता है? तो ये आपका दिया आंसर अतिभारण, यानी इसका आप शुद्ध कहें तो इसमें होता है कि जब करंट ज़्यादा अधिक अधिक आ जाता है तो उससे हमारे जो वायर होते हैं उसकी रक्षा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 117 क्वेश्चन, सर्किट में विद्युत की उपस्थिति का या उस विद्युत उसमें मौजूद है कि नहीं उसका पता लगाने के लिए किस उपका, किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो हम लोग उपकरण का यूज करते हैं गैल्व, गैल्वेनोमीटर का। अगला क्वेश्चन है, कौन सी युक्ति विभिन्न उपकरणों को श्रेणी क्रम में जोड़ने के काम आती है? तो संयोजक तार द्वारा ऐसा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब का फिलामेंट बना होता है तो वह टंगस्टन का बना होता है क्योंकि इसका गलनांक उच्च होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन कर रहा है, चालक के माध्यम से प्रवाहित एक धारा होती है तो यह होती है विभवांतर के प्रत्यक्षतः अनुपातिक। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है? क्वेश्चन कर रहा है, आवेशित की गई एक वस्तु द्वारा किसी अन्य आवेशित की गई वस्तु अथवा आवेशित न की गई वस्तु पर लगाए बल को क्या कहते हैं? तो उस बल को हम लोग कहते हैं विद्युत स्थैतिक बल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रत्यावर्ती धारा जिसे हम लोग एसी करंट के रूप में जानते हैं को एक दिश धारा में किस एक दिश धारा में किसके प्रयोग के जरिए परिवर्तित किया जा सकता है? तो हम इसको परिवर्तित कर सकते हैं स्थिरक या स्टेबलाइजर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? तो संचायक सेल द्वारा। यहाँ मेल है, यहाँ पर रहेगा संचायक सेल के द्वारा हम लोग इसका रूपांतरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो इसके लिए डायनेमो का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? तो इसमें देखिए सर्वोत्तम चालक कौन सा है, जो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए उसमें समुद्री जल विद्युत का सबसे सर्वोत्तम चालक है, क्योंकि इसमें जो होता है दो आयन के रूप में टूट जाते हैं और विद्युत प्रवाहित होने लगती है। शेष में तीन ऑप्शन, साधारण जल, उबला हुआ जल, आसवी जल में विद्युत का ये सब अच्छे तरीके से धारा प्रवाहित नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, किसी बस की चाल बढ़ाने पर ही रोशनी का बढ़ना यह किस स्थिति को दर्शाती है? तो यह कमजोर बैटरी को दर्शाती है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, जो प्रकाश वोल्टी सेल होता है यह क्या होता है? तो ये होते हैं सौर सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खाली स्थान एक निष्क्रिय दो टर्मिनल का विद्युत घटक है से सर्किट यानी कि परिपथ तत्व के रूप में विद्युत प्रतिरोध लागू करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रतिरोध। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
क्वेश्चन क्या कर रहा है एक सौ उनतीस, खाली स्थान एक साधारण उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक सर्किट को वियोजित करने या इसे पूरा करने के लिए किया जाता है। तो इसका सिंपल सा आंसर है स्विच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर स्ट्रिप क्या है? तो यह है एक विद्युत उपकरण है जिसका उपयोग वाला आउटलेट की क्षमता को विस्तारित करने के लिए किया जा सकता है, जो उपकरण को समायोजित कर सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन कर रहा है कौन सा पदार्थ बिजली का कुचालक है परंतु ताप का सुचालक है? तो हमने इसका आंसर ऊपर देखा था, यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अभ्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, विद्युत चुंबक किससे तैयार होता है? तो यह नरम लोहे द्वारा तैयार किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक संचार प्रणाली की तीन बुनियादी इकाइयाँ कौन कौन सी हैं? तो इसके तीन बुनियादी इकाइयाँ हैं ट्रांसमीटर, ट्रांसमिशन चैनल और रिसीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक संचार प्रणालियों में शोर किसे संदर्भित करता है? तो यह संदर्भित करता है या शो करता है अबाधित सिग्नल जो संदेश सिग्नल के प्रसारण और प्रसंस्करण में बाधा डालते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है, भूतापी पूर्वेक्षण या जिसे हम लोग कहते हैं जियोथर्मल प्रॉस्पेक्टिंग में हाल ही के दशकों में किस प्रकार के साउंडिंग का विस्तृत प्रयोग किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्कल बर्गर साउंडिंग। अगला क्वेश्चन है, 1980 के अंतिम वर्षों से भूतापी अन्वेषण यानी खोज में प्रयुक्त विकसित तथा संशोधित प्रतिरोधक उपायों में हाल ही में किस विकल्प को शामिल किया गया? तो वह विकल्प है आपका टीईएम साउंडिंग। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक गतिशील बस में अचानक ब्रेक लगाने से सवारी आगे की ओर झुक जाती है, यह किस नियम का पालन करता है? तो यह नियम है न्यूटन के प्रथम का नियम। इसे हम लोग जड़त्व का नियम भी कहते हैं और इससे हमें बल का परिभाषा भी मिलता है। इतना पॉइंट आप लोगों को ध्यान से याद कर लेना है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है जेट इंजन किस घटना के आधार पर काम करता है? तो वह रैखिक वेग संरक्षण के आधार पर काम करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन कर रहा है जो विसर्पी घर्षण होता है वह क्या होता है? तो वह होता है सीमित घर्षण से थोड़ा कम। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है घर्षण के संबंध में सही है, तो क्या सही है? घर्षण गति का विरोध करता है, यह बिल्कुल सही है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है एक सौ इकतालीस, एक साधारण लोलक की समय सीमा खाली स्थान पर निर्भर करता है, तो वह लोलक की लंबाई पर निर्भर करेगा। यदि किसी लोलक की लंबाई जितना अधिक होगा उसका उतना ही अधिक समय सीमा होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। गति जो कुछ समय के बाद खुद को दोहराती है उसे क्या कहा जाता है? तो उस गति को क्या कहा जाता है? उसे हम लोग आवधिक के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, स्थिर गति से दौड़ रही एक रेलगाड़ी में बैठा यात्री लंबवत ऊपर की दिशा में गेंद फेंकता है तो वह गेंद कहाँ गिरेगी? इसका सिंपल से कहने का मतलब है कि आप किसी गाड़ी में या बस में या कहीं भी बैठे हैं तो आप गेंद को ऊपर उछालते हैं तो वो गेंद कहाँ गिरेगी, तो वो आपके हाथ में गिरेगी और यही इसका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। पूछ रहा है जी का मान न्यूनतम होता है, यानी ये होता है विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा पर इसका मान न्यूनतम होता है, तो कहाँ पर सर्वाधिक होगा? तो ये ध्रुवों पर सर्वाधिक होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि जल स्थानांतरण के सिद्धांत की खोज का प्रतिपादन किसने किया या किसके द्वारा इसकी खोज की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्किमिडीज द्वारा इसकी खोज की गई। अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज जलयान पानी पर तैरता है। यह सिद्धांत निम्न में से किस वैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? तो उस वैज्ञानिक का नाम है आर्किमिडीज। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक ध्वनि का वेग 700 मीटर प्रति सेकंड है और तरंग दैर्ध्य 35 सेंटीमीटर है, ध्वनि की तरंग की आवृत्ति की गणना करें, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2000 हर्ट्ज। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए पराश्रव्य तरंगों यानी कि अल्ट्रासाउंड वेव्स का प्रयोग नहीं किया जाता? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये आकाशीय क्षेत्र में वायुयान का पता लगाने के लिए इसका उपयोग नहीं किया जाता। शेष तीन के लिए चमगादड़ द्वारा अपने शिकार का पता लगाना, जलपोत द्वारा समुद्र की तह को गहराई का पता ज्ञात करना, मानव शरीर के आंतरिक अंगों में दोषों का निदान करने के लिए अल्ट्रासाउंड वेव्स का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? क्वेश्चन कर रहा है कि ध्वनि किस माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ध्वनि निर्वात से यात्रा नहीं कर सकती क्योंकि ध्वनि को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, किस विद्युत चुम्बकीय विकिरण में सबसे लंबे तरंग दैर्ध्य होते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा रेडियो तरंगों में सबसे लंबे तरंग दैर्घ्य होते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का सबसे अंतिम क्वेश्चन ये है आपके लिए एक सौ इक्यावन। क्या करा कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक ध्वनिक पदार्थ है? तो लोहा जो है आपका एक ध्वनिक पदार्थ है। लकड़ी, पानी, रबर ये ध्वनिक पदार्थ नहीं है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो क्या करना है, लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।